hello mere pyare dosto, तो यार कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज के इस video में हम जाने वाले हैं Richie के पास। तो यार Richie के पास जाना ज़रूरी है क्योंकि अभी अभी सुबह सुबह ही हमको उसका फ़ोन आया और वह बेचारा बोल रहा है कि वह दो महीने से उस फैक्ट्री में काम कर रहा था जो नदी के उस पार है। तो यार वहाँ का मालिक बेहद ही ख़राब मालिक है यार। तो Richie ने दो महीने में बेचारे ने एक छुट्टी करी और उस छुट्टी का ही उसकी पंद्रह परसेंट सैलरी कट कर दी यार। वो वहाँ का मालिक बड़ा ही ख़तरनाक है यार, बड़ा ही बकवास मालिक है यार। तो यार मतलब ऐसा कौन करता है कि एक छुट्टी पर ही पंद्रह परसेंट सैलरी कट हो गई यार। Richie बेचारा बहुत दुखी है। तो यार आज हमको Richie के पास जाना पड़ेगा। तो यार हम Richie के पास पहुंच ही गए हैं और यह Richie का घर है। तो यार अब देख लेते हैं कि Richie बेचारे Richie से कुछ बात करते हैं और उसको समझाते हैं और फिर देखते हैं कि हम Richie की मदद कैसे कर सकते हैं। तो यार फाइनली हम Richie के घर आ गए और यह Richie का गैराज है। तो ये Richie के गैराज में अपने कार को खड़ा कर देते हैं और देखते हैं कि Richie कहाँ है यार। तो यार हमको लग रहा है कि Richie यहाँ पर है ही नहीं। तो यार कोई नहीं, Richie लगता है अपना दरवाज़ा लॉक करके यहाँ से निकल लिया है और पता नहीं Richie कहाँ है यार। Richie बेचारा बहुत परेशान था यार। जब उसका फ़ोन आया तो वह बेचारा बेहद ही दुखी था यार। चलो कोई नहीं, अब चलते हैं अगले घर में देख लेते हैं कि Richie वहाँ पर भी है या नहीं। तो यार हमने पड़ोसी के यहाँ भी देख लिया, Richie यहाँ पर भी दिखाई नहीं दे रहा। तो कोई नहीं, उस सामने नीली छत वाले घर में देख लेते हैं कि Richie वहाँ पर है या नहीं। तो यार लगता है Richie यहाँ भी नहीं है। तो यार चलो कोई नहीं, दरवाज़ा खोल कर देख लेते हैं कि Richie अंदर तो नहीं है यार। तो यार अब अंदर आ गए हैं तो यहाँ पर भी Richie नहीं है यार। तो चलो कोई नहीं यार, हम देखते हैं उस फैक्ट्री मालिक के पास चलते हैं अब और उसको समझाते हैं कि आपने यह गलत किया है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। एक छुट्टी पर पंद्रह परसेंट सैलरी कौन काटता है यार। तो चलो कोई नहीं, अगर वह मालिक मानता है तो ठीक है, वरना उसका एक डंपर वहाँ से चुरा कर लाएंगे और उस डंपर को हम बेच डालेंगे यार और Richie के पैसे पूरे करेंगे यार। तो चलो कोई नहीं, अब निकल लिए हैं अपनी Richie की फटफटिया लेकर। और यार यह फटफटिया तो बहुत ही तेज़ है यार। चलो इस फटफटिया को यहीं पर छोड़ते हैं यार, क्योंकि यहाँ पर हमको एक बहुत ही शानदार गाड़ी मिल चुकी है और इस शानदार गाड़ी से हम वहाँ पर जल्दी पहुँच जाएंगे यार। तो फाइनली दोस्तों हम इस गाड़ी में बैठ चुके हैं और यह गाड़ी तो दिखने में बेहद ही धांसू दिख रही है यार। और इसका लुक तो देखो यार, क्या ज़बरदस्त गाड़ी है यार। और इसकी स्पीड तो माशा अल्लाह यार, गजब की स्पीड है यार। यह गाड़ी बेहद ही सुपर फास्ट गाड़ी है यार, एकदम से बस क्या बताऊँ, मक्खन की तरह चलती है यार। चलो अब इसको लेकर उस फैक्ट्री मालिक के पास चलते हैं और देखते हैं, उससे कुछ बात करेंगे यार और फिर उसको समझाएंगे यार। तो चलो हमने अपनी गाड़ी को यहाँ पर एक्सीलेटर खींच दिया यार। आप लोग देख सकते हैं हमारी गाड़ी ने स्पीड डेढ़ सौ किलोमीटर की स्पीड से चल रही है यार। तो चलो अब इधर से यू टर्न लेते हैं और इधर को हमको जाना है यार। दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले आपको एक ज़रूरी बात बता दूं यार।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार नीचे जो वीडियो के लाल अक्षरों में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में जो घंटी वाला निशान आएगा उस पर भी क्लिक कर दीजिए यार। इससे आपको हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सकेगी यार। तो चलो कोई नहीं, अब अपनी लोकेशन को देख लेते हैं कि हमको कहाँ पर जाना है। तो यार इस ब्रिज के पार से हमको जाना है और इस ब्रिज के ऊपर से ही हमको उस फैक्ट्री में जाना है। तो कोई नहीं, अपनी लोकेशन पर जाते हैं और इस ब्रिज के पास पहुँच ही चुके हैं और अब चलते हैं उस फैक्ट्री में यार, जहाँ पर हम उस मालिक से बात करेंगे यार। और यह मालिक इसी फैक्ट्री में रहता है। तो यार यह फैक्ट्री बहुत बड़ी है, वह मालिक भी बहुत अमीर है यार। चलो कोई नहीं, उसके पास चलते हैं, अमीर होगा अपने घर का यार। हमारे दोस्त की सैलरी काट ली, ऐसा कैसे कर दिया यार। तो चलो यार यहाँ से गाड़ी को निकालते हैं यार। अपनी गाड़ी उस सामने जो मोटल है उसी मोटल में इस फैक्ट्री का मालिक रहता है। तो यार चलो उसी मोटल में चलते हैं और देखते हैं वह फैक्ट्री मालिक हमको मिलता है या नहीं। तो लगता है यार वह फैक्ट्री मालिक ये रहा। तो यार इसको यहाँ पर इससे कुछ बात करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं इसने रिची की सैलरी क्यों काट दी यार। अरे रुक जा भाई। अरे सर जी, आपने रिची के साथ ऐसा क्यों किया? उस बेचारे की सैलरी आपने क्यों काट डाली? उसने तो सिर्फ दो महीने में एक ही छुट्टी की थी यार। तो मतलब ऐसा कौन करता है यार, दो महीने में एक छुट्टी पर पंद्रह परसेंट सैलरी कौन काटता है? मतलब बात तो सुन लो गुरुजी, रुक तो जाओ यार।
देख भाई, तू जो भी है, हमारी फैक्ट्री का यही रूल है, अगर कोई बंदा एक छुट्टी करता है तो हम उसकी पंद्रह परसेंट सैलरी कट कर देते हैं। आप चाहे तो फैक्ट्री में जितने भी वर्कर काम कर रहे हैं उनसे जाकर पूछ सकते हैं। और रही बात सैलरी की, जितनी सैलरी हमने उसको दी है उतनी ही रहेगी, आगे हम उसको एक भी पैसा नहीं देने वाले।
अबे रुक, आज तुझे फैक्ट्री मालिक बनाता हूँ यार। फैक्ट्री मालिक यहाँ पर भाग चुका है और उसने कुछ लेक्चर यहाँ पर यार हमको झाड़ दिया है। तो यार यह तो बहुत ही बुरा हुआ यार। तो कोई नहीं यार, आज हम अपने रिची भैया का बदला ज़रूर लेकर रहेंगे, क्योंकि यार रिची हमारा बहुत ही बेस्ट फ्रेंड है। तो यार इस फैक्ट्री के अंदर देख लेते हैं कि हम रिची का बदला कैसे ले सकते हैं। इस फैक्ट्री से देख लेते हैं कि हम लोग क्या चुरा कर ले जाएंगे और रिची का जिससे लॉस पूरा हो जाएगा, उसकी पंद्रह परसेंट सैलरी पूरी हो जाएगी। तो यार ये क्या चीज़ है यार, मतलब ये फैक्ट्री के अंदर ये क्या लगा हुआ है जो गोल गोल घूमता रहता है यार। चलो हमको इससे क्या मतलब, तो हम चलते हैं यार कुछ सामान देखते हैं जिसको हम चुरा कर रिची के पैसे पूरा कर सकते हैं। तो यार यहाँ से निकल लेते हैं, यहाँ पर अपना टाइम ज़्यादा ख़राब नहीं करते। तो चलो कोई नहीं यार, हम सामने जो वो डंपर खड़ा है ना, तो उसको ही हम यहाँ से लेकर जाएंगे और उसको ही कार शॉप में बेचेंगे यार। और फिर देखते हैं कि यह कितने डॉलर का बिकेगा यार, और हम इससे रिची का पैसा भी पूरा कर सकते हैं यार या नहीं कर सकते। तो यही आज का मेन टॉपिक रहेगा। तो यार चलो हमने इस ट्रक को यहाँ से उठा लिया है। तो यार यह ट्रक हमको उस ब्रिज से नहीं लेकर जाना है, हम इस ट्रक को हम सीधा नदी के रास्ते ही लेकर जाएंगे, वरना वह फैक्ट्री मालिक भागता हुआ ब्रिज की तरफ ही गया। तो अगर ब्रिज पर मिल गया तो लोचा हो जाएगा यार। चलो हम इस ट्रक को नदी के बीच से निकालते हैं और इसको आज हम कार शॉप पर ले जाकर बेच देते हैं और देखते हैं कि यह कितने का बिकेगा। यार यह डंपर ट्रक तो बड़ा ही खतरनाक ट्रक है यार, यह तो चलने में ही पता नहीं कैसा चल रहा है यार। तो कोई नहीं यार, इसको सीधा करते हैं। यह बहुत ही हैवी ट्रक है यार, तो यार इसको चलाने में थोड़ा हमको परेशानी हो रही है। तो कोई नहीं, इसको चलाकर फिर भी हम लेकर जाएंगे, क्योंकि यार हमको अपने Richie भैया का बदला जो लेना है यार। तो यार इस ट्रक को हम ब्रेक मार रहे हैं मगर ब्रेक लग नहीं रहा है यार। गाइज यह तो यार कमाल का ट्रक है यार, ज़्यादा हैवी होने की वजह से इसके ब्रेक भी नहीं लग पा रहे हैं यार। हमको जाना उस ब्रिज पर था और हम आगे ही निकल गए। तो यार कोई नहीं, अब चलते हैं इस ब्रिज से अपने कार शॉप की तरफ और इसको आज बेच कर देखेंगे यार। इस ट्रक का लुक तो देखो यार, अरे यह कहाँ चढ़ गया ट्रक यार। इस ट्रक का लुक तो देखो यार, कितना खतरनाक लुक है यार, बहुत ही हैवी बॉडी है इस ट्रक की यार। तो दोस्तों चलो कोई नहीं, जल्दी जल्दी से इस ट्रक को अपने कार शॉप पर लेकर चलते हैं और फिर वहाँ पर इस का ट्रक को आज बेच देते हैं और देखते हैं कि यह कितने डॉलर का बिकेगा और Richie भैया का जो लॉस हुआ है वह इस ट्रक से पूरा हो भी पाएगा या नहीं। तो यार इस ट्रक के अंदर तो नोज भी है यार। अगर यार दोस्तों अगर आपको आज का video अच्छा लग रहा है तो यार video को लाइक कीजिए। तो यार चलो यहाँ पर हमारा ट्रक एक खंबे से टकरा गया था, चलो कोई नहीं, अब इसको सीधा करते हैं और सामने ही हमारी कार शॉप है और फिर हम इसका आज उस कार शॉप पर ले जाकर इसको बेच देते हैं और Richie भैया का लॉस पूरा करते हैं यार। तो यार यह हमारी कार शॉप है। तो यार यह ट्रक तो बड़ा ही ऊंचा ट्रक है यार, यह कार शॉप के अंदर घुस भी पाएगा या नहीं। तो यार दोस्तों देखते हैं कि यह कार शॉप के अंदर घुसेगा या नहीं। तो यार चलो अब इसको सीधा करके कार शॉप के अंदर घुसाते हैं। तो यार देखते हैं यह कार शॉप के अंदर घुस गया यार, वाकई कमाल हो गया। अब देखते हैं यह कितने डॉलर का बिकेगा यार और आज हम Richie भैया का लॉस इससे पूरा कर पाएंगे या नहीं। तो यार अभी इस ट्रक की चेकिंग हो रही है और यह मात्र एक सौ तिरपन डॉलर का बिक रहा है यार। तो यार लग, हमको लगता है Richie भैया का लॉस इससे पूरा हो जाएगा। तो यार इस ट्रक को बेच देते हैं और Richie भैया का लॉस पूरा करते हैं यार। चलो कोई नहीं, एक सौ तिरपन डॉलर हमारे Richie भैया के बहुत है, उनकी पंद्रह परसेंट सैलरी तो कटी है यार, कोई इतना। तो चलो यार इस ट्रक को बेच ही देते हैं, अपने Richie भैया का लॉस भी पूरा हो जाएगा और वह एकदम से खुश भी हो जाएंगे यार। तो यहाँ पर हमने इस ट्रक को बेच दिया है और अब ये सामने वाली गाड़ी को उठाकर यहाँ से अपने घर की ओर चल देते हैं यार। काफ़ी रात हो चुकी है तो यार हम Richie भैया को सुबह ही मिलेंगे और सुबह ही उनको पैसे देंगे और देखते हैं उनके चेहरे की खुशी कैसी होती है। तो यार Richie भैया के चेहरे की खुशी देखने लायक होने वाली है, क्योंकि यार हमने Richie भैया के लिए एक सौ तिरपन डॉलर जो कमा लिए हैं वह फैक्ट्री मालिक उसका ट्रक चुरा कर लाए थे यार। अगर उसने पुलिस में कंप्लेंट कर दी तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो यार कोई नहीं, अब देखते हैं आगे क्या होता है। तो यार अगर वह कंप्लेंट करता है तो उसकी कंप्लेंट को भी देखेंगे यार। तो चलो कोई नहीं, अब अपने घर चलते हैं और फिर Richie भैया को सुबह ही हम लोग पैसे दे देंगे और देखते हैं Richie भैया उन पैसों का क्या करेंगे, उनकी खुशी देखने लायक होने वाली है। तो यार इस गाड़ी को यहाँ से ले लेते हैं और अपने घर पर चलते हैं और फिर आराम करते हैं। तो यार हमने यह गाड़ी उठा ली है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं काफ़ी रात हो चुकी है यार। इस शहर इस शहर में रात होते ही भूत भी घूमने लगते हैं यार। हमको भूतों से बहुत ही डर लगता है यार। तो कोई नहीं यार, हमने यहाँ पर एक आदमी को किल भी कर दिया यार। यह तो बहुत ही गलत काम हुआ यार। चलो कोई नहीं, अब आगे चल चल। और यार एक स्टार वाली पुलिस भी हमारे पीछे लग चुकी है यार। अब देखते हैं क्या होता है यार। पुलिस भी लगातार हमारे पीछे आ रही है यार। तो कोई नहीं यार, अब चलते हैं अपने घर यार। हम अपने घर आ ही चुके हैं और यही हमारा घर है। इधर से लेफ्ट लेंगे तो हमारा घर वाला रास्ता है। तो यार हम अपने घर आ ही चुके हैं। अब अपनी गाड़ी को खड़ा करते हैं और यहाँ पर आराम करते हैं यार। दोस्तों आज का video आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और video को भी लाइक कीजिए और घंटी वाला बटन भी दबाइए। तो यार यहाँ पर पुलिस लगता है हमारे घर में ही घुस चुकी है यार। तो यार कोई नहीं, अब पुलिस को भी देख लेते हैं। तो यार यहाँ पर लगता है पुलिस हमको पकड़ ही लेगी यार। तो कोई नहीं यार, पुलिस ने हमको यहाँ पर पकड़ ही लिया यार। लगता है जितना पैसा कमाया वह सभी पुलिस को देना पड़ेगा यार। तो कोई नहीं यार, चलते हैं। पुलिस हमको यहाँ पर पकड़ कर ले जाने वाली है। तो यार हमने यहाँ पर पुलिस को थोड़ी बहुत रिश्वत दी और छूट गए यार। तो कोई नहीं दोस्तों यार, यह तो होता रहता है गेम में, ऐसा तो चलता ही रहता है। और यार इस पुलिस वाले का डांस वाकई देखने लायक होता है यार, वाकई कमाल का डांस करता है ये बंदा। तो यार हम यहाँ पर जेल से बाहर आ चुके हैं और चलते हैं अपने घर यार, बहुत रात हो चुकी है। तो।